करने वाले एक 16 बाई 25 का HOUSE PLAN, जैसा कि आप स्क्रीन पर हमारा थंबनेल देखा होगा, इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिजाइन किया है। यहाँ पर आपको ग्राउंड फ्लोर में आपको डिजाइन करके दिखाने वाला हूँ, पूरा थ्री डी व्यू आपको दिखाऊंगा, कैसे आपका लाइव जब आपका मकान बन जाता है इसके बाद कैसा मकान दिखता है, वो थ्री डी व्यू आप देख सकते हैं। तो अगर हम साइज़ की बात करें तो चौड़ाई इसकी है 16 फीट और लंबाई है 25 फीट में ही डिजाइन किया है। यहाँ पर दो बेडरूम, लेटरिन, बाथरूम, स्टेयर्स, आपकी सारी चीज़ें यहाँ पर उपलब्ध हैं। तो इस मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे, जिसका साइज बता दिया सोलह बाई पच्चीस। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं। दोस्तों ये मॉडल आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, इसी की हम बात कर रहे हैं, इसी को डिस्कस करेंगे। जैसा कि साइज मैंने बताया सोलह बाई पच्चीस फीट है। तो चलो इस मॉडल को पूरा डिस्कस करते हैं। हमेशा के तरीके से हम इसको कर लेते हैं ट्रांसपेरेंट, और ट्रांसपेरेंट करने में आपको दोस्तों सारी चीज़ें दिख जाती हैं, फर्नीचर वगैरह। फिलहाल मैंने ज़्यादा फर्नीचर नहीं रखा है, सिर्फ आपको नॉर्मल सी चीज़ें रूम डिजाइन करके दिया है, किचन, लेटरिन, बाथरूम, स्टेयर्स वगैरह दिए हैं। साइज़ की बात करें, मैं ऑलरेडी पहले डिस्कस कर चुका हूँ, इसकी ट्रांसपेरेंसी रिमूव कर लेता हूँ और अब हम इसको ले चलते हैं ओरिजिनल पोजीशन पर। तो अगर हम फ्रंट से बात करें, सामने से अगर आप इस मॉडल को आप देखेंगे अपने घर को, तो आपको ये मॉडल ऐसा दिखने वाला होगा। फ्रंट से आपका रोड होगा, थ्री साइड क्लोज्ड है। और अगर हम इसकी ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है, जूम करके आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर वगैरह। देखिएगा इसका टेक्सचर की हम बात करें तो ये मैंने यहाँ पर दिया है डोर, जो कि आपका वेंटिलेशन के प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन भी दिया है, ये ऊपर जाली दिया है, इससे आपका प्रॉब्लम ना हो, ये एक विंडो दिया है। और जैसे आप यहाँ से एंट्री करते हैं, ये पीओपी को दोस्तों डिजाइनिंग है। जैसे आप यहाँ से एंट्री करते हैं तो ये आपको गैलरी मिलती है, और ये दोस्तों गैलरी अप्रॉक्स आपका पाँच फीट का है। सोलह फीट टोटल आपका घर है, ये चौड़ाई है। सोलह में पाँच फीट गैलरी आप रखना ही पड़ेगा, क्योंकि स्टेयर्स जो आपको देनी है वो यहीं से देनी है। स्टेयर्स की साइज़ की बात करें तो यहाँ से ये सिर्फ दो फीट का चौड़ा आपको देना पड़ेगा। अब दो फीट अगर चौड़ा दे देंगे तो तीन फीट आपका यहाँ से निकलने के लिए बचेगा। हालांकि जो स्टार्टिंग पॉइंट होगा, जो एंट्री पॉइंट होगा, वहाँ पर आपको पूरा पाँच फीट मिलेगा, क्योंकि ये अप्रॉक्स यहाँ से ऊपर तक आएगा, छः फीट के बाद आपका प्रॉपर तरीके से यहाँ पर स्पेस मिलेगा स्टार्टिंग। इसका जब यहाँ से आप पास करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन फीट का ही स्पेस मिलेगा, क्योंकि स्टेयर्स बनाने के लिए और कोई भी जगह नहीं है। सबसे पहले आपको स्टेयर्स बनाया है, फिर एक बेडरूम मैंने दिया है। अगर आप यहाँ पर केवल एक बेडरूम बनाना चाहते हैं तो आपके लिए फिर स्टेयर्स साइड में बनवा सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर दो बेडरूम दिए हैं। एक ये आपका बेडरूम है, देख पा रहे होगे, इसको गेस्ट रूम भी बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने डोर यहाँ से दिया है, और इसके बाद एक सबसे पीछे मैंने बेडरूम दिया है बड़ा सा, ये देखिएगा। इन दोनों बेडरूम के साइज मैं भी बताऊंगा टू डी मॉडल दिखाकर। ये आपका लेटरिन और बाथरूम कंबाइंड है दोस्तों दोनों रूमों के बीच में, और बिल्कुल फ्रंट सामने से आपका ये किचन दिया है जो मैंने, ये देखिएगा। इस वाले बेडरूम के लिए ये मैंने डोर दिया, आप चाहे तो यहाँ पर छोटा सा विंडो लगवा सकते हैं, अगर आप पे डिपेंड करता है ये। और ये आपका किचन सामने से मैंने दिया है। तो ये आपका किचन हो गया, ये आपका बेडरूम हो गया, ये लेटरिन बाथरूम हो गया, ये आपका बेडरूम हो गया, ये आपकी स्टेयर्स हो गई। तो ये पूरा सोलह बाई पच्चीस फीट में प्रॉपर तरीके से घर मैनेज किया है। अगर हम इसकी स्पेसिंग की बात करें, इसकी साइज़ की बात करें, तो वो मैं आपको टू डी मॉडल में दिखा देता हूँ। तो ये इसका दोस्तों टू डी मॉडल है। टू डी मॉडल की जैसा कि मैंने यहाँ पर जो स्टेयर्स बनाई है, अब इस किचन का जो बात करें तो फोर पॉइंट एट।
और 5.11 अप्रॉक्स ये किचन का साइज़ रहेगा। रूम की साइज़ की बात करें तो 9.9 point nine into nine point eleven approx एक रूम का रहेगा। यही साइज़ 9.2 point two into nine point eleven इस रूम का रहेगा। और जो आपका लेटरिन और बाथरूम दिया है तो 4.6 point six into six point two दोस्तों फिट में है जो आपको जो डायमेंशन दिख रहा है फाइव फिट इलेवन इंच बात कर रहा हूँ, पाँच फिट ग्यारह इंच का है, एक इंच कम है, लगभग छः फीट इसकी चौड़ाई है। और ये पूरा आपका जो गैलरी का साइज़ है 4.8 अप्रॉक्स पाँच फीट है। साइज़ मैंने सोलह, पच्चीस बाई सोलह बता ही दिया। तो ये पूरा टू मॉडल भी आपको मिल जाता है और थ्री मॉडल भी मिल जाता है। और अगर हम लास्ट फ्लोर की बात करें तो ये देखिए डिजाइनिंग का ये मैंने रेलिंग बनाई है चारों तरफ़ तीन फीट का और ये यहाँ पर रेलिंग दे दी है। ये आपका कुछ डिजाइनिंग का पार्ट है। अगर हमें कमेंट करके बताएँ हमारा इस जो साइज़ है इनका, रूम्स का, किचन बाथरूम का, इन सभी का हमने आपको साइज़ भी बताया और ये मॉडल कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएँ। साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो हमें कमेंट करके आप बता सकते हैं। और अगर आपका कोई भी रिकमेंडेड मॉडल है तो हमें कमेंट करें, हम उस मॉडल को डिज़ाइन करने की कोशिश करेंगे। हालाँकि कमेंट्स बहुत सारे आते हैं तो हम सारे मॉडल को डिज़ाइन नहीं कर पाते हैं, लेकिन आप कमेंट करें, हम आपका किसी एक लोगों का मॉडल ज़रूर डिज़ाइन करते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करें, हमारे फेसबुक पेज को न्यूटेक जिसका नाम है उसे ज़रूर फॉलो कर लें और इंस्टाग्राम पर भी हम सारे वीडियो अपलोड करते रहते हैं, इमेजेज अपलोड करते रहते हैं। तो आप इंस्टाग्राम फॉलो करो, वहाँ पर भी आप बहुत सारे मॉडल हमारे डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.